नमस्कार फ्रेंड्स, Planet Hub चैनल में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। और इस बार सब्जेक्ट रहेगा मकर राशि शनि परिवर्तन सत्रह एक two thousand twenty three, दो हजार तेईस के पहले ही महीने में सत्रह तारीख को शनि महाराज ब्रह्मांड का सबसे लॉन्गेस्ट और लंबे राशि में रहने वाले प्लेनेट शनि महाराज सत्रह तारीख को रात को आठ बजकर दो मिनट के ऊपर राशि परिवर्तन करने वाले हैं। और वो राशि परिवर्तन करेंगे मकर राशि को छोड़ के अपनी खुद की एक पॉजिटिव राशि कुंभ राशि में भ्रमण करेंगे। तो यहाँ जो साढ़े साती आपको चल रही है उसका जो लास्ट पड़ाव है उसमें शनि महाराज एंटर करने वाले हैं। और जो लास्ट पड़ाव रहता है वो काफ़ी हद तक रिलैक्स रहता है। इतनी तकलीफ़ें, इतना कष्ट, इतनी दुविधाएं, प्रॉब्लम, समस्या आपने फेस की है जो आप खुद ही जानते हैं। खास करके आपके बिजनेस, काम का, जॉब को पूरा ऊपर नीचे कर दिया है। तो यहाँ शनि जो न्याय प्रिय है और वो हमेशा एक न्याय के लिए जाने जाते हैं, तो शनि अपनी मकर राशि को ही छोड़कर अपनी ही पॉजिटिव राशि कुंभ राशि में करीबन ढाई साल तक तीस महीना वो भ्रमण करने वाले हैं। तो मकर राशि मैंने जैसे बताया आपके लिए साढ़े साती का लास्ट पड़ाव चालू होगा और ये लास्ट पड़ाव आपके जीवन के लिए बहुत ही अमूल्य और बहुत ही इम्पोर्टेंस माना जाएगा, क्योंकि अभी जो एट प्रेजेंट सिचुएशन आप फेस कर रहे हो वो घर related, business related, job related, काम काज रिलेटेड, घर में झगड़े फसाद, नौकरी का ठिकाना नहीं, जॉब ऊपर नीचे हो गई है, बिजनेस पूरा अस्त व्यस्त हो गया है। लास्ट महीना जो गया है आपका पंद्रह ग्यारह से पंद्रह दस से लेकर पंद्रह ग्यारह का महीना थर्टी डेज, वो आपको एक अलग ही अनुभव करा के गया है बिजनेस के लेकर, आपके जॉब के लेकर, आपके घर, प्रॉपर्टीज, मकान, माँ, ये सब तकलीफों आपने देखी हुई है। लेकिन यहाँ शनि जो परिवर्तन करने वाले हैं राशि, उसके बारे में बात करेंगे। तो शनि जैसे मैंने बताया आपकी राशि में से अभी ढाई साल तीन साल खत्म करके वो अपने सेकेंड हाउस में खुद धन स्थान में रुपयों के अंदर, और वो भी कुंभ राशि के बैठने वाले हैं। तो ये जो परिवर्तन है शनि का, ये आपके लिए बहुत ही पॉजिटिव साबित होगा।
जितने भी मकर राशि वाले व्यूवर्स भाई बहन हैं, आप सुन लीजिए कि ये जो परिवर्तन रहेगा शनि का, ये आपके लिए एकदम पॉजिटिव रहने वाला है। ये पॉजिटिव इम्पैक्ट इसकी आपकी कुंडली के अंदर जरूर जरूर दिखेगी आपको। आप जैसे ही शनि का परिवर्तन होगा सत्रह एक ट्वेंटी थ्री के बाद, और फिर धीरे धीरे दो तीन महीना शनि महाराज को थोड़ा सेट होने में लगते हैं, मतलब ये समझ लिए ऑलरेडी अप्रैल के करीब करीब, अप्रैल के बाद की जो सिचुएशन बनेगी वो आपके लिए बहुत सारे अच्छे रिजल्ट बनाते हुए जाएगी। क्यों कि यहाँ शनि सेकेंड हाउस में और लग्नेश आपकी राशि का स्वामी है और वो खुद इतना स्वग्रही हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। दो राशि होती है हर ग्रहों की, सिवाय सूर्य चंद्र को एक्सेप्ट छोड़ दीजिए आप, हर ग्रहों को, बाकी के हर ग्रहों को दो राशि का अधिपति बनाया गया है। तो यहाँ शनि भी दो राशि के अधिपति है, एक मकर राशि एक और कुंभ राशि के। लेकिन मकर में वो इतने पॉजिटिव नहीं होते हैं, वहाँ वो अपना रुद्र रूप दिखाते हैं। लेकिन जब यहाँ से निकलकर वो कुंभ में आते हैं तो यहाँ जो आपको सिखाया गया है, ये सिखाने वाली बात है, टीचिंग की बात है। शनि एक शिक्षक रूप में भी माने जाते हैं। शनि के पास अपने को सीखने जैसी बहुत सारी चीज़ें हैं। आपको ये जो साढ़े साती के पाँच साल आपने देखे हैं, उसमें आपने बहुत कुछ लर्न किया है, सीखा है। जो गलती आपने जीवन में की है वो यहाँ सुधारने की अभी आपको मौका मिलेगा जब यहाँ शनि आएंगे सत्रह एक टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के बाद। तो आपने जो पाँच साल में गलती की है, आगे के जो साल में आपने गलती की है, जीवन को आपने बहुत इजी लिया है, संसार को आपने बहुत इजी लिया, हर चीज़ को आपने इम्पोर्टेंस नहीं दिया, काम को नहीं दिया है, अपने जॉब को नहीं दिया, अपने प्रोफेशन को नहीं दिया, अपने बिजनेस को नहीं दिया है, अपने कर्तव्य को नहीं दिया है। आपको जो ड्यूटी दी गई है, आपको जो ड्यूटी में से आपने ड्यूटी में ऊपर नीचे किया है, आपके काम के प्रति आपने लगाव नहीं लगाया। आपको बारह घंटे की ड्यूटी है तो आपने उसमें आठ घंटा काम किया है, काम चार घंटे की चोरी की है, काम चोरी, तो वहाँ शनि महाराज नाराज होते हैं। शनि कभी गलत नहीं होते, कभी भी वो आपको नुकसान नहीं पहुंचाते। अपनी ही जो स्थिति है, अपने ही कर्म हमको सब चीज़ें यहाँ सिखाते हैं, सब दिखाते हैं। तो यहाँ शनि आपके लिए पॉजिटिव यहाँ पूरे बनेंगे। जो पाँच साल आपने देखे हैं, यहाँ ढाई साल और यहाँ तीन साल, ऑलमोस्ट साढ़े पाँच साल, तो यहाँ तीन साल रहे हैं शनि, इस बार वक्री मार्गी होके। तो यहाँ पाँच साल, साढ़े पाँच साल का जो समय आपने निकाला है, तो ये पाँच ढाई साल जो है ये आपके लिए चार चाँद लगाने वाले होगा। लेकिन उसके लिए आपको अभी से सतर्क होना है, अभी से आपको उसके लिए तैयार हो जाना है, अभी से आपको लिए जो आपकी गलती आपने की है उसके ऊपर पहले से स्टॉप कर देना है। तो ये ढाई साल में शनि आपने नहीं सोचा होगा, आपने नहीं कल्पना की होगी, ऐसा आपको रिजल्ट पॉजिटिव देंगे। ये जो मैंने बोला साढ़े पाँच साल आपने निकाले हैं, लेकिन ये जो पॉइंट है यहाँ धन स्थान में, कुटुंब में इतना बड़ा शनि होके आया है, और भी कुंभ राशि में पॉजिटिव राशि है, वायु तत्व की राशि है, और शनि जब भी वायु तत्व में बैठते हैं तो उसका जो रिजल्ट है वो पॉजिटिव मिलता है। लेकिन आपको अपने जीवन को सुधारना पड़ेगा, सबसे पहले अपनी गलतियों को सुधारना पड़ेगा, आपने जो मिस्टेक की है उसको सुधारना पड़ेगा, आपके आलसपने को छोड़ना पड़ेगा। शनि आलसी को बहुत ही रिग्रेट करते हैं, मतलब उनको दूर करते हैं, निगलेक्ट करते हैं। तो यहाँ आपको आलसीपन छोड़ना है, आपके अंदर एक भाव लाना है काम के प्रति, अपने बिजनेस के प्रति, जो आपको ड्यूटी दी है उसको निभाना है, जल्दी उठना है, स्नान करना है, पूजा पाठ करनी है, अपने काम बिजनेस पे लग जाना है, घर के प्रति आपको अपना आदर सत्कार निभाना है, जो आपको घर की भी ड्यूटी दी गई है उसको भी आपको निभाना है, क्योंकि छोटी-छोटी चीज़ों शनि बहुत बारीकाई से मार्क करते हैं। तो यहाँ घर की ड्यूटी भी आपको दी है, आपके बच्चों की, आपके मिसेस की, आपके परिवार की, तो उनके प्रति भी आपकी जो ड्यूटी है, आपकी जो जवाबदारी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसमें भी आपको ऊपर नीचे नहीं करना है। जहाँ जहाँ आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, चाहे आप जेंट्स हो, लेडीज़ हो, बच्चे हो, बूढ़े हो, कोई भी हो, जो आपकी जवाबदारी है उसमें से आपने पीछे पाँव खींच लिया, हाथ खींच लिया, तो शनि यहाँ नाराज होते हैं। जवाबदारी में से कभी भी आप पीछे मत जाइए, उसको पूरी तरह से शिद्दत से निभाइए, तो ये शनि आपको निहाल करेगा, ये आपको मेरा वचन है। इसलिए यहाँ शनि बहुत बढ़िया होके आए हैं, बहुत ही सुपर डुपर गिने जाते हैं। सेकेंड हाउस में, धन स्थान में धन की आपको कभी कमी नहीं होने देगी, लेकिन पहले उसके लिए आपको अपने आप को लायक बनाना पड़ेगा। जब लायक बनोगे तभी आपको वो सब चीज़ें मिलेगी। लायकात के बगैर कुछ चीज़ें नहीं मिलती। कलेक्टर बनना है तो उसके लिए भी आपको एग्ज़ाम पास करनी पड़ती है, उसकी लायबिलिटी मतलब आपको लायक बनना पड़ता है। जब आप लायक हो जाएंगे तब आपको उसकी जगह पे बिठाया जाएगा। तो ये चीज़ें यहाँ शनि प्रदान करेगा। इनकी जो दृष्टि है वो अति शुभ ही है। यहाँ भी गिरे थी वो भी शुभ है क्योंकि अपने खुद के घर में बैठे हैं, और यहाँ भी वो देखेंगे अष्टम नज़र से तो भी बढ़िया ही देखेंगे, और लास्ट नज़र उनकी यहाँ इलेवेंथ हाउस पे है, वो भी शुभ नज़र गिरेगी। क्यों कि यहाँ वो अपने खुद के घर में बैठे हैं, शुभ नज़र में बैठे हैं, और शुभ नज़र में लास्ट में शनि ढाई साल में आपकी परीक्षा लेते लेते आपको देख लिया कि भाई आपने पाँच साल में अपने अंदर सुधार लाया है, तो वो यहाँ ढाई साल में आपकी पोजीशन को एकदम से बदल के आपको एक अच्छा इंसान बना के इस संसार के अंदर जीवन जीने के लिए आपको आगे बढ़ाएंगे। अच्छे रहो, बढ़िया रहो, खूब सुखी रहो।